तो मैंने एक रिस्क लिया, ऑप्शनल मैंने चेंज किया लास्ट मोमेंट पर और मैंने पॉलिटिकल साइंस के स्थान पर सोशल वर्क रखा।
ऑप्शन चेंज करने का।
जनता को बहुत सारी अपेक्षाएँ होती हैं एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट से। कुछ भी छोटी से छोटी चीज़ होती है तो ये होता है कि एसडीएम साहब के पास जाइए, एसडीएम साहब ज़रूर इस समस्या का कुछ ना कुछ हल निकालेंगे। आईएएस के भी दो इंटरव्यू दिए और पॉलिटिकल साइंस के एक पेपर में अपेक्षित मार्क्स ना होने के कारण मैं वहाँ सेलेक्ट नहीं हो पाया।
जी।
कि किसी को देख करके हमें अ, किस फील्ड में जाना है ये डिसाइड नहीं करना चाहिए। बाहर से हमें दिखता है कि सिविल सर्वेंट के पास सारी सुविधाएँ हैं, बड़े बड़े बंगलों हैं, गाड़ियाँ हैं, नौकर हैं, सर्वेंट है, अर्दली है, ये सारी चीज़ें हैं। तो उसके पीछे आपको काम भी बहुत करना पड़ता है। खुद के अंदर ये देखना होगा कि हमारे अंदर इतनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है भी कि नहीं।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। अम, मैं हूं सिद्धार्थ, आपका मेंटोर, फ्रेंड, फिलोसोफर, गाइड। आप सभी का स्वागत है I S अड्डा 24/7 के इस यूट्यूब चैनल पर। अ, दोस्तों, civil services day को अगर हम मनाना चाहें और without any civil servant discussing on this event would be injustice. और अ, हमारे सामने अ, मौजूद हैं city magistrate of Shahjahanpur VP Mishra sir. Mishra sir, ढेर सारी बहुत पहले तो thank you so much कि वक्त निकाला आपने हमारे चैनल के लिए।
Thank you, thank you.
Sir, um, कुछ एस्पिरेंट्स के सवाल हैं और मैं यहाँ पे अगर आया हूँ तो ये उनके ही सवाल हैं जो आप तक आ रहे हैं। आप भी एस्पिरेंट के विशियस साइकिल में जा चुके थे, 2015 में शायद आपने क्लियर किया था, राइट?
जी जी।
तो एक बार हम आपके एक एक्सपीरियंस के बारे में जानना चाहते हैं सर कि अ, अभी आप अ, की पोस्टिंग रिसेंटली शाहजहाँपुर में हुई है, तो उसके बारे में आप ज़रा सा बताएं, उसके बाद फिर पीछे चलते हैं।
देखिए, अभी चौबीस मार्च को मेरी पोस्टिंग एज ए नगर मजिस्ट्रेट शाहजहाँपुर में हुई है और 28 मार्च को मैंने यहाँ पर City Magistrate के रूप में ज्वाइन किया है।
जी।
इसके पहले मैं वर्तमान इसके पहले मैं लगभग सवा तीन साल बरेली जनपद में उप जिलाधिकारी के पद पर रहा और वहीं से मेरा प्रमोशन हुआ और प्रमोशन लेकर के मैं यहाँ City Magistrate पद पे ज्वाइन किया हूँ।
ओके, ओके। सर, एक और थोड़ी सी कंफ्यूजन भी थी कि बतौर आप D Y collector as A S D M तीन चार सिटीज़ में काम किए हैं इससे पहले, और यहाँ पे सिस्टम आप मजिस्ट्रेट हैं, तो ये मजिस्ट्रेट और कलेक्टर अगर बच्चों को समझाएं, क्योंकि इनको लगता है कि मजिस्ट्रेट is like जज वाला सिस्टम, जुडिशियल मजिस्ट्रेट होता है, तो इनमें क्या डिफरेंस लगता है?
देखिए, जुडिशियल मजिस्ट्रेट और एग्जीक्यूटिव जो मजिस्ट्रेट है उसमें जो बेसिक डिफरेंस है कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को
जी।
जो मजिस्ट्रेट जो मजिस्ट्रेट का पार्ट है, डाइस का पार्ट है, वो तो करना ही पड़ता है। उसके साथ साथ जनता को बहुत सारी अपेक्षाएं होती हैं एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट से। जब आप सब डिवीज़न में as a sub divisional magistrate काम करते हैं तो एक तरीके से पूरा सब डिवीज़न आपकी तरफ आशा भरी निगाहों से देखता है।
जी। हम्म।
कुछ भी छोटी से छोटी चीज़ होती है तो ये होता है कि एसडीएम साहब के पास जाइए, एसडीएम साहब ज़रूर इस समस्या का कुछ ना कुछ हल निकालेंगे।
हल निकालेंगे।
तो there is a lot of expectation.
जी।
तो उस अपेक्षाओं पर खरा खरा उतरने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है और बहुत लगन से, परिश्रम से और बहुत ईमानदारी से काम करना होता है।
जी।
जबकि जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट हैं वो केवल डाइस पर बैठकर कोर्ट वर्क करते हैं।
जी।
हम लोग कोर्ट वर्क भी करते हैं, जुडिशियल आर्डर्स भी देते हैं और उसके साथ साथ हम लोग फील्ड का भी काम करते हैं।
Okay.
जैसे जो भी जनता से रिलेटेड समस्याएं हैं, किसी भी विभाग की अगर कोई समस्या है तो उन समस्याओं के निस्तारण के लिए हम फील्ड वर्क भी करते हैं।
Okay. Okay.
ये जो बेसिक डिफरेंस है दोनों के बीच में।
Okay okay. Thank you so much sir वो क्लैरिफाई करने के लिए। Uh, जैसे हमने कहा था कि थोड़ा पीछे चलते हैं सर, कि ये कौन से प्रयास में आपने ये क्लियर किया था और ऑप्शन uh, क्या था उस वक्त जब आपने uh, इसको क्लियर किया था तो?
देखिए, जिस प्रयास में मेरा डिप्टी कलेक्टर पे चयन हुआ वो मेरा पांचवा प्रयास था और इसके पहले भी मेरा चयन हुआ था।
ओके।
मैं पहली बार उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से एग्ज़ाम ईयर 2009 में मैं सेलेक्ट हुआ था कमर्शियल टैक्स ऑफिसर के पद पर।
अच्छा, ओके।
और इसके बाद 2012 में मैं सेलेक्ट हुआ ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के पद पर और फिर फाइनली 2013 में I have got seventh rank in UP and I have selected as deputy collector.
ओके। okay. Okay. और ऑप्शन ऑप्शन क्या था आपने?
ऑप्शनल मेरा पॉलिटिकल साइंस और फिलोसफी पहले हुआ करता था जब मैं कमर्शियल टैक्स ऑफिसर और ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर के पोस्ट पर सेलेक्ट हुआ।
जी। जी।
और जब मैं डिप्टी कलेक्टर हुआ तो मैंने बिल्कुल लास्ट मोमेंट पर जब जब हम लोग लोक सेवा आयोग का फॉर्म आता है तो अंतिम समय पर जिसमें हम जब फॉर्म मैं फिल कर रहा था तो उस समय भी मैं, मैं बहुत पसोपेश की स्थिति में था, क्योंकि मैंने इसके पहले आईएएस के भी दो इंटरव्यू दिए और पॉलिटिकल साइंस के एक पेपर में अपेक्षित मार्क्स ना होने के कारण मैं वहाँ सेलेक्ट नहीं हो पाया।
जी। जी।
तो मैंने एक रिस्क लिया, ऑप्शनल मैंने चेंज किया लास्ट मोमेंट पर और मैंने पॉलिटिकल साइंस के स्थान पर सोशल वर्क रखा।
ऑप्शन चेंज कर लिया था। ओके।
और मुझे लगता है कि लगभग 20-25 दिन ही रहे होंगे मुख्य परीक्षा को।
हम्म हम्म। अच्छा।
और लेकिन लकली मैंने अच्छा किया और finally I got selected for deputy collector.
Okay. कितने मार्क्स थे सर आपके सोशल वर्क में, मतलब ऑप्शन में?
सोशल वर्क में दो सौ अट्ठावन, two fifty eight out of four hundred.
और पहले कितने आते थे उसमें?
हाँ, पॉलिटिकल साइंस में मेरे मार्क्स बहुत ख़राब नहीं आते थे, अराउंड two thirty five, two forty, two forty two, मतलब वेरी करता था कई बार।
पीएसआईआर? ओके।
तो वो थोड़ा सा दो चार दस नंबर का गैप रह जाता था, दस पाँच नंबर।
ओके।
जैसे 2012 में मेरा चयन बीडीओ के रूप में हुआ और दस या बारह नंबर ही कम थे डिप्टी कलेक्टर में।
जी। ओके।
तो मैंने सोचा कि एक रिस्क लिया जाए और हो सकता है कि ऑप्शनल चेंज करने पर कुछ फ़र्क पड़े, और जब मैंने ऑप्शनल चेंज किया तो लकली मैं सेलेक्ट हो गया डिप्टी कलेक्टर के लिए।
जी। तो उस वक्त जो, जो एक ड्रीम आप लेके चले थे सर, वो ख़त्म हो गया था या फिर UPSC फिर ट्राई किया था आपने उसके बाद?
<laughs> नहीं, एक्चुअली UPSC में जैसा कि आप जानते हैं कि पहले चार अटेम्प्ट हुआ करते थे जनरल कैंडिडेट को, तो मैंने लास्ट के चारों अटेम्प्ट 2007, 2008, 2009 और, और 2010 में दिए।
जी, जी, जी।
तो हमारे ये चा, चारों प्रयास ख़त्म हो चुके थे। मतलब मैंने चारों अटेम्प्ट दे दिए थे, मैंने मेंस तो चारों दिए और दो बार मैंने 2008 और 9 का इंटरव्यू दिया UPSC का, बट अनफॉर्चुनेटली मैं सिलेक्ट नहीं हो पाया वहाँ पे।
अच्छा। जी।
तो यूपीपीसीएस में डिप्टी डिप्टी कलेक्टर के बाद फिर मेरे लिए कुछ शेष नहीं था।
जी। Thank you so much sir, बहुत ब्रॉड स्ट्रेटजी आपने बताई। आई थिंक गलतियों से ही सीखता है आदमी और उन्हीं से सीखेंगे। सर लास्ट के दो क्वेश्चन मेरे हैं। एज इन कई सारे स्टूडेंट्स हैं सर जो आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स की एंट्री को देख के फॉर्म भर देते हैं कि ये भी बहुत रौले वाली जॉब है, बहुत टशन है। तो किन एस्पिरेंट्स को सर इसमें आना चाहिए? और मतलब जॉब में आने के बाद से ये कुछ एक चीज़ें अगर आप डिस्कस करें तो शायद इनके समझ में आएगा चीज़ें।
नहीं देखिए, हमें बचपन से ही एक हमें अपना गोल डिसाइड करना होगा।
हम्म।
मैं जो भी एस्पिरेंट्स हैं मैं उनके लिए कहूँगा कि किसी को देख करके हमें किस फील्ड में जाना है ये डिसाइड नहीं करना चाहिए। हम किस फील्ड के लिए बने हैं ये हमसे बेहतर कोई नहीं जानता है।
जी।
हमारे अंदर एक ये होना चाहिए कि हम किस फील्ड में हमारी इच्छा है, किस फील्ड में हम बेटर कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
हो सकता है कि कोई बच्चा म्यूजिक की फील्ड में बहुत अच्छा कर, कर सकता हो, कोई स्पोर्ट्स के क्षेत्र में अच्छा कर सकता हो, कोई मैनेजमेंट के क्षेत्र में अच्छा कर सकता हो, कोई इंजीनियरिंग के क्षेत्र में अच्छा कर सकता हो।
जी।
तो ये ज़रूरी नहीं है कि सारे लोग सिविल सर्वेंट ही बने।
जी।
और एज ए सिविल सर्वेंट आप तभी अच्छा कर, कर सकेंगे जब वो सिविल सर्वेंट बनने की ललक आपके अंदर होगी।
जी।
कई बार होता है कि हम आ, अपोजिट जॉब में आ जाते हैं, क्योंकि सिविल सर्वेंट को जो है वो कई बार जो जो चार्म हमें बाहर से दिखता है, बाहर से हमें दिखता है कि सिविल सर्वेंट के पास सारी सुविधाएं हैं, बड़े बड़े बंगलों हैं, गाड़ियां हैं, नौकर हैं, सर्वेंट है, अर्दली है, ये सारी चीज़ें हैं।
हम्म, जी।
तो उसके पीछे आपको काम भी बहुत करना पड़ता है, आपकी पर्सनल लाइफ बहुत सफ़र करती है, आपको अपने व्यक्तिगत जीवन के लिए उतने समय नहीं मिल पाते हैं।
जी। जी।
तो ये खुद को खुद से ही हमको डिसाइड करना पड़ेगा कि हम किस फील्ड के लिए बने हैं। जैसे मैं बचपन से ही मेरी इच्छा थी कि मैं सिविल सेवक बनूं।
ये इच्छा कहाँ से आई सर? कोई था परिवार में या फिर?
हाँ, एक्चुअली मेरे फादर पुलिस डिपार्टमेंट में थे, सब इंस्पेक्टर थे, बाद में इंस्पेक्टर हुए।
ओके।
तो मैं उनके ऑफिसर्स को देखा करता था।
जी।
तो उनके ऑफिसर्स को, सीनियर ऑफिसर्स को देख करके मेरे मन में ये बचपन से ही था कि मैं भी एक सिविल सेवक बनूं, या तो मैं कलेक्टर बनूं, अगर नहीं कलेक्टर बन पा रहा हूं तो मैं पुलिस डिपार्टमेंट में कम से कम एसपी बनूं।
जी। जी।
तो अनफॉर्चुनेटली मैं डायरेक्ट UPSC तो नहीं क्रैक कर पाया, लेकिन वहाँ निराश होने के बाद फिर मैंने हिम्मत नहीं हारी और मैंने यूपी पीसीएस को देना शुरू किया और फाइनली जो है मैं एसडीएम बना।
जी।
तो किसी को देख करके केवल इस, जब तक आपके अंदर ये नहीं है कि मुझे सिविल सेवक बनना है, तब तक केवल आप किसी को देख करके, किसी आ, आ, को देख करके जब आप बनेंगे तो फिर आप अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे।
जी। जी।
जैसे मैं इसके पहले वाणिज्य कर अधिकारी के रूप में था, खंड विकास अधिकारी के रूप में था, तो मुझे सदैव से ये बात चुभती थी कि मुझे सीधे एडमिनिस्ट्रेशन में आना चाहिए, या नहीं एडमिनिस्ट्रेशन में हो पा रहा है तो कम से कम पुलिस डिपार्टमेंट में आना चाहिए।
हम्म। अच्छा। जी।
यहाँ मैं दस बारह घंटे काम करता हूँ कई बार, लेकिन मेरे अंदर एक सेटिस्फैक्शन रहता है कि मैं जहाँ जा, जाना चाहता था वहाँ मैं पहुँच गया।
जी। जो चाहना चाहता था। राइट।
आ, मैं कमर्शियल टैक्स में था, मैं बहुत वहाँ उतना काम नहीं होता है, एडमिनिस्ट्रेशन की तुलना में बहुत कम काम होता है, मैं पाँच छः घंटे ही काम करता था, लेकिन वहाँ सेटिस्फैक्शन नहीं था।
जी। जी।
तो आ, एक स्टूडेंट को अपने कैरियर या अपने गोल को सेट करते समय ये ज़रूर देखना चाहिए कि उसका सेटिस्फैक्शन कहाँ है, किस चीज़ के लिए वो बना हुआ है।
जी। जी।
केवल हम ये देख करके कि ये अमुक व्यक्ति आईएएस हो गया, आईपीएस हो गया, एसडीएम हो गया, डीएसपी हो गया, तो हम भी उसी फील्ड में चले जाएं, ये गलत होगा।
हम्म। गलत होगा।
क्योंकि अगर जो जिस फील्ड के लिए आप बने हैं उस फील्ड में अगर आप जाते हैं तो आप अच्छा करेंगे, अपने लिए भी अच्छा करेंगे और अपनी सोसाइटी के लिए भी अच्छा करेंगे।
जी।
लेकिन अगर आप अपोजिट चीज़ में चले गए, कई बार पता लगा कि आ, आपका टेम्परामेंट ऐसा नहीं है एक सिविल सर्वेंट जैसा।
जी।
कई बार आप देखते हैं कि कई आईएएस और आईपीएस अपनी जॉब के साथ उतना न्याय नहीं कर पाते हैं, तो उसका बेसिक रीज़न यही है।
जी।
कि वो सिलेक्ट तो हो जाते हैं लेकिन उनका टेम्परामेंट वैसा नहीं होता है। तो हमें अपने टेम्परामेंट, हमें अपने अपने खुद को हम हमको ये डिसाइड करना पड़ेगा कि हम किस फील्ड के लिए बने हैं और हमें उसी दिशा में प्रयास करना होता है।
जी सर, पिछले आठ साल के स्टिंट में, करियर में कोई एक ऐसी स्टोरी जो आपको इंस्पायर कर दी हो, मतलब कोई ऐसा काम जो आपने करवा दिया हो या सपोर्ट किया हो, कोई ऐसा याद आ रहा है जैसे चाहे गाज़ीपुर में हो, बरेली में हो या फिर और अन्य डिस्ट्रिक्ट में आप पोस्टेड थे?
हाँ, कई कई सारे ऐसे प्रकरण हैं जिसमें हम लोगों ने काम किया। जैसे जो रिसेंट में एक प्रकरण था, अभी मैं एसडीएम आंवला के रूप में पोस्टेड था बरेली जनपद में।
अच्छा।
तो बरेली जनपद में वहाँ इफ़को की एक यूनिट है, इफ़को जो फर्टिलाइज़र बनाती है, वहाँ पर किसानों का धरना चल रहा था और लगभग सवा साल से वो धरना चल रहा था।
जी। ओके।
तो मेरी पोस्टिंग हुई और मेरे ऊपर ये दायित्व डीएम सर द्वारा दिया गया कि एनी how आपको इस प्रकरण को रिजॉल्व कराना है।
ओके।
और फिर हमने उसमें बड़ी शिद्दत से हम लोगों ने काम किया, कई दौर की बैठकें मैनेजमेंट के साथ हुई, किसानों के साथ हुई और फाइनली हम लोगों ने उस धरने को ख़त्म करवाया।
ख़त्म किया।
हाँ, तो कई बार ऐसे इवेंट्स होते हैं। आ, इसके अलावा जब मैं गाज़ीपुर में था तो गाज़ीपुर में भी उस समय 2020 में गंगा यात्रा दल जो है वो गंगा के किनारे जो सिटीज़ हैं उनमें गंगा यात्रा दल और उसकी शोभाएँ यात्राएं निकलनी थी।
हम्म। ओके।
और उसमें हमारी तहसील में एक बड़ा प्रोग्राम होना था, डिप्टी सीएम और कई सारे सेंट्रल के मिनिस्टर्स आ रहे थे।
ओके।
उस प्रोग्राम को हम लोगों ने, जबकि मेरा स्थानांतरण जनपद बरेली के लिए हो हो चुका था उस समय, 20 जनवरी को मेरा स्थानांतरण हो गया था और वो प्रोग्राम हमारी तहसील में 28 जनवरी को होना था।
अच्छा। ओके।
तो जिलाधिकारी महोदय द्वारा मुझे ये निर्देशित किया गया कि मैं आपको अभी नहीं रिलीव कर रहा हूँ, क्योंकि आप वहाँ पर लगभग 10-11 महीने से काम कर रहे हैं तो आपकी अच्छी क्षेत्र पर पकड़ है, अच्छी लाइजनिंग है आपकी, और इसलिए मैं चाहता हूँ कि एक बहुत ही महत्वपूर्ण ये कार्यक्रम है तो इसको आप अपने एस डी एम शिप में कराएं, उसके बाद मैं आपको रिलीव करूँगा।
बिल्कुल पकड़ हो जी। ओके।
तो हम लोगों ने एक हफ्ते उसमें बहुत ही मेहनत और शिद्दत से काम किया और फाइनली आपको बताएं कि गाज़ीपुर जो जनपद का प्रोग्राम था उससे कहीं बहुत अच्छा प्रोग्राम हम लोगों ने अपनी तहसील में कराया था।
क्या बात।
तो जिसके लिए आदरणीय डीएम सर और कप्तान सर ने बड़ी प्रशंसा भी किया था। और तो ऐसे बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ आपको अपने लाइफ में मिलती हैं जहाँ पर आपको काम करके एक सेटिस्फेक्शन मिलता है।
जी। जी। सर एक लास्ट क्वेश्चन मेरा है, अम, जैसे कि आज का दिन जो civil services day है, तो जैसे आपने अभी दो तीन एग्जांपल्स बताए, सिविल सर्वेंट का बहुत बड़ा रोल है, तो आज ही हम, क्योंकि जब भी हम civil services day की बात करते हैं तो हमें लौह पुरुष याद आते हैं, तो सिविल सर्विसेज के लिए सिविल सर्वेंट मतलब कितना इंपॉर्टेंट है हमारे इस इंडिया के ग्रोथ में और आम जनमानस के ग्रोथ में?
देखिए, जो भी योजनाएं हैं, उन योजनाओं का धरातल पर जो क्रियान्वयन है वो पूरी तरीके से सिविल सर्वेंट के ऊपर डिपेंड करता है।
जी।
अगर आप ब्यूरोक्रेट्स अच्छे हैं, सिविल सर्वेंट अच्छे हैं, तो उन योजनाओं को हम बहुत बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। और जब हम उन योजनाओं को बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे तो उसका जो लाभ है शत प्रतिशत नीचे तक जाएगा, और वो जब जाएगा तो कहीं ना कहीं देश हमारा आगे बढ़ेगा। तो इसलिए अगर एक अच्छी ब्यूरोक्रेट्स हैं आपके पास हैं, अच्छी ब्यूरोक्रेसी है, तो देश के विकास में वो बहुत सहायक होगी।
हम्म, जी।
और आप इसलिए देखते हैं कि आ, जैसे आ, जो विधान परिषद है वो कानूनों को केवल बनाती है, नियम कानून को बनाती है, लेकिन लागू करने का जो दायित्व है, जो फंक्शनल बॉडी है हमारी, वो एग्जीक्यूटिव बॉडी है।
जी। एग्जैक्टली।
वो एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स हैं या जो हमारी ब्यूरोक्रेट्स हैं, तो उनका अच्छा होना किसी भी देश के विकास के लिए बहुत महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
जी। बहुत जी। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much sir. एक लास्ट है, स्टूडेंट्स आपको एज अ रोल मॉडल मानते हैं कि हमें भी अब क्रैक करना है, हमें बनना है। कुछ भी ऐसा अगर आप बताना चाहें जीवन के बारे में कि भाई ये चीज़ें मत किया करो अगर पढ़ना है तो, uh, कुछ ऐसे टिप्स जो आप अपने लाइफ में फॉलो करते थे।
देखिए, सबसे पहले तो यह है कि अगर सिविल सेवा के क्षेत्र में आना है तो हमें ये ठान लेना होगा कि मुझे सिविल सर्वेंट ही बनना है।
जी।
कई बार ऐसा होता है कि बहुत छोटी मोटी सफलताएं आपको मिल जाती हैं और उससे आप सेटिस्फाई होने लगते हैं, तो वो एक बहुत बड़ी बाधा होती है आपके किसी बड़े पद पर या सिविल सर्वेंट बनने के लिए। तो आप, ये आपके अंदर दृढ़ विश्वास होना चाहिए कि नहीं, I can do it, कि मैं इसको कर सकता हूँ।
हम्म,
और जब आपने ये ठान लिया कि मैं कर सकता हूँ, पहले तो आपको खुद के अंदर ये देखना होगा कि हमारे अंदर इतनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है भी कि नहीं।
जी।
आपको लगता है कि नहीं मैं कर सकता हूँ, फिर आप मन बनाइए कि नहीं अब मैं कर ही डालूंगा इसको, इस, इसको मुझे करना ही करना है, एनी how मुझे इसको प्राप्त करना है, चाहे कुछ भी हो जाए, कितनी भी बाधाएं, कितनी भी परेशानियां आएंगी, लेकिन मुझे अब सिविल सेवक ही बनना है।
राइट। जी। जी।
तो अगर आपका फर्म डिटर्मिनेशन रहता है और उस दिशा में आप सकारात्मक प्रयास करते हैं, तैयारी के दौरान स्ट्रेटजी बहुत महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल सर, राइट।
आपकी बेहतर स्ट्रेटजी हो, बेहतर प्लानिंग हो, आपका टाइम मैनेजमेंट अच्छा हो, और सबसे बड़ी बात है कि आप आ, अपने प्रति ऑनेस्ट हैं।
केवल आप दिखाने के लिए नहीं पढ़ना है आपको, किसी को बताने के लिए नहीं पढ़ना है, आपको इस बात के लिए पढ़ना है कि मुझे एक सिविल सेवक बनना है।
राइट।
और पूरी ईमानदारी से अगर सही दिशा में हम प्रयास करते हैं तो निश्चित रूप से सफलता मिलती है। हम लोग तैयारी के दौरान इस चीज़ को बहुत बेहतर तरीके से हमने महसूस किया है कि हम लोगों के फ्रेंड सर्कल में बहुत सारे लोग थे और लकली लगभग सारे लोग सिविल सेवक हो गए, सारे लोग सिलेक्ट हुए।
ओके।
तो मेरी सबके लिए शुभकामनाएँ हैं और मेरा यही सुझाव है कि बिल्कुल अगर सही मन से सकारात्मक सोच के साथ सही दिशा में प्रयास किया जाए तो कोई भी चीज़ इतनी बड़ी नहीं कि हम उसे हासिल ना कर सकें।
जी। जी, बहुत अच्छी बात कही सर आपने। Thank you so much sir. आज का दिन uh, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एक बड़ा मैसेज जाना चाहिए एस्पिरेंट्स के लिए कि आखिर कितनी इंपॉर्टेंट है सिविल सर्विसेज की, सिविल सर्वेंट की हमारे इस इंडिया के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। सो, आप भी जुड़ते रहिए, समझते रहिए, पढ़ते रहिए और बहुत बहुत शुक्रिया V P Mishra sir, thank you so much.
Thank you, thank you, बहुत बहुत आभार आपका, बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you sir, जय हिंद।